घर में जब बहुत सारे मेहमान आने वाले हो तो बस ये तैयारी आप एक रात पहले करके रख दें। मेहमानों के आते ही झटपट और बिना झंझट के ही आप गर्मा गर्म खाना परोस पाएँगे। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के तीन आलू लिए हैं, जिसको मैंने साफ छील लिया है और वजन में लगभग ये ढाई सौ ग्राम आलू है। अभी एक बाउल के अंदर मैंने पानी लिया है और इसके ऊपर मीडियम साइज़ का कद्दूकस लिया है। देखिए इसके होल इस तरह का बहुत महीन वाला कद्दूकस नहीं लें और आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। इस तरह से मैंने तीनों आलू को कद्दूकस कर लिया है। तो आप देख पा रहे हैं इसके लच्छे कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं और पानी का कलर आप देख पा रहे हैं काफ़ी धुंधला हो गया है, क्योंकि आलू का स्टार्च है पानी के अंदर आ गया है। तो दो तीन बार इस तरह से हम इसे धो लेंगे। भाई दो तीन बार साफ पानी से धो करके मैंने इसे जर के अंदर ले लिया है। अब इसे एक बाउल के अंदर डाल देते हैं। अभी इसमें एक छोटा चम्मच जितना नमक डाल देंगे। नमक डाल करके इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ये सभी आलू है हमारे नमकीन हो जाएँगे। अभी इसे हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। इसके अंदर पानी डालने की जरूरत नहीं, क्योंकि हमने नमक डाल दिया है। इसी के साथ हमने इसका स्टार्च भी निकाल दिया है, इसीलिए काले नहीं पड़ेंगे। और यहाँ पर मैंने एक परात ली है। परात में मेजरिंग कप के हिसाब से दो कप आटा ले लेंगे। आटा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। और लगभग आधा छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं और नमक को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा गूंद लेंगे। आटा हमें टाइट गूंद के ही तैयार करना है। इस तरह से हमने आटा गूंद करके तैयार कर लिया है। आटा ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए। जैसे पूड़ी का आटा गूंद के तैयार करते हैं उसी तरह से हमें आटा गूंद के तैयार करना है। और इतना आटा गूंदने में लगभग हमारे सवा कप जितना पानी लगा है। एक कप पानी मैंने पूरा लिया था और क्वार्टर कप जितना पानी और लग गया है। अभी ढक्कन लगा करके इसे साइड में रख देते हैं। तब तक जो आलू के अंदर हमने नमक डाल के रखा था उसमें से भी काफ़ी पानी रिलीज हो गया। देखिए पूरा पानी पानी दिख रहा है इसमें। इस तरह से नमक डालने से आलू के अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी होता है वह सब रिलीज हो जाता है और आलू थोड़े से नमकीन भी हो जाते हैं। अभी यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, इसके ऊपर मैंने साफ कपड़ा लगा दिया है। आप कोई भी साफ कपड़ा ले सकते हैं और इस आलू को इसके अंदर डाल देते हैं। आप चाहे तो हाथ से निचोड़ के भी पानी निकाल सकते हैं, कपड़े में डालेंगे तो साफ पानी निकल जाएगा। देखिए बहुत सारा पानी निकल गया है। पानी हमें पूरा निकाल लेना है। इस पानी को हम साइड में रख देंगे। अब इस आलू को हम एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं आलू में से मॉइस्चर ज़्यादातर निकल गए हैं। अभी इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो मसाले इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना। यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्ची ली है जिसको पतला पतला काट लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। यदि आपके बच्चे हरी मिर्ची नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और एक टीस्पून जितना मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो खाली अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं या अदरक को कद्दूकस करके डाल सकते हैं। नमक हमने पहले डाल दिया था, इसलिए अभी नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। आलू के अंदर नमक की मात्रा बराबर हो गई है। सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, कम मसालों में ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो जाता है। अभी यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे। आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो अरारोट का पाउडर डाल सकते हैं। अभी मैंने दो टेबल स्पून जितना डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारी कोशिश यही रहे कि कम से कम कॉर्नफ्लोर डाल करके इसे बना के तैयार करें। अब एक चम्मच जितना इसमें और डाल देते हैं।
बस हमें इतना ही डालना है। इसमें थोड़ी बाइंडिंग आ जानी चाहिए। पानी आप पूरा निकाल देंगे, फिर बाइंडिंग आपको कम डालनी पड़ेगी। तो देखिए बहुत ही कम बाइंडिंग में ये बन गए हैं। अभी इसके छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से लेकर के बॉल की साइज आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी बना सकते हैं। तो मैं इसके छोटी छोटी बॉल्स बनाऊंगी। देखिए बराबर बाइंडिंग आ गई है, बॉल्स भी आराम से बन रही है। देखिए एक मैं आपको और दिखा देती हूँ, थोड़ा सा लेकर के आप छोटी छोटी बॉल बनाएं। इस तरह से हम सब बना करके तैयार कर लेंगे। और साइड में मेरे तेल भी गर्म हो गया है। तेल गर्म होने के बाद में आंच को हम मध्यम कर लेंगे और एक एक करके बॉल्स को इसमें डाल देंगे। ज़्यादा तेज आंच में नहीं करना है। आप देख पा रहे हैं ये बॉल्स दिखने में कितनी सुंदर लग रही है। एक बार में जितने तेल में आए उतनी आपको डाल देना है और खाली तेल को घुमाना है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमारे घर में पार्टी होती है या बहुत सारे गेस्ट वगैरह आने होते हैं, उस समय ये रेसिपी झटपट किस तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। अभी आप देख पा रहे हैं हल्का हल्का इसके ऊपर कलर आने लग गए हैं। तो इस समय आंच आप तेज कर सकते हैं, जिससे क्या बॉल्स ये तेल को एब्जॉर्ब नहीं करेगी, फटाफट फ्राई हो जाएगी। ये मैं फ्राई करके बना रही हूँ, आप चाहे तो स्टीम करके भी बना सकते हैं। तो फ्राई करने में भी ज़्यादा तेल को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। अभी इसके ऊपर आप देख पा रहे हैं हल्का गोल्डन कलर आ गया है। इसी तरह से हमें फ्राई करके तैयार करना है। अभी इस बॉल को हम निकाल लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। अभी साइड में जो आटा हमने गूंद के रखा है उसको वापस ले लेते हैं। देखिए आटा काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। देखिए अभी इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं और इसे गूंद लेते हैं। इस तरह से आटा हमारा बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। आटा हमने इस तरह से गूंद लिया है। अभी इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे, थोड़ा बड़ा लोई तोड़, अच्छे से इसे गोल कर लें। इसके ऊपर थोड़ा सा आटा लगा देते हैं, हल्का सा आटा लगाना है और थोड़ा आटा इसके ऊपर फैला देते हैं और इसे बेल लेते हैं। इसे हमें बड़ा बेल करके तैयार करना है। ये लगभग मैंने इसको 10 इंच का बेल लिया है। अभी एक ही जैसे बन के तैयार हो इसके लिए मैंने एक कटोरी ली है। आपके घर में कोई भी कटोरी का नाप ले सकते हैं और इसे हम काट लेंगे जिससे क्या दिखने में सुंदर लगे। इसमें से तीन कटेंगे इसलिए हम तीन को काट लेंगे। आप थोड़ा बड़ा बेलेंगे तो ज़्यादा भी कट सकते हैं। इस तरह से एक जैसे बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से पूरे आटे के हम गोल गोल पीसेस काट करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें दो प्याज को रफली काट करके डाल देते हैं। ये मैंने मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। दो मैंने हरी मिर्ची ली है, इसे भी रफली काट के ही डालेंगे और पाँच से सात कलियाँ लहसुन की डाल देंगे। यदि आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे भी हम रफली काट के इसमें डाल देंगे। अभी ढक्कन लगा करके इसे पीस लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं अच्छा पेस्ट बन गया है। इसी तरह से पेस्ट बना करके मैं तैयार करूँगी। अभी इस पेस्ट को हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में लगभग एक टेबल स्पून जितना घी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पर तेल भी डाल सकते हैं और गैस को चालू कर देंगे।
अभी घी हमारे गर्म हो गया है। घी गर्म होने के बाद में एक कप जितना मैंने मखाना लिया है। आपके पास मखाना नहीं है तो इसकी जगह पर आप पनीर भी ले सकते हैं। और मखाना को अच्छे से भून लेंगे। बस थोड़ा सा घी या तेल डाल करके आप इसे भून सकते हैं, जिससे इसका स्वाद अच्छा आ जाएगा। आंच को हम मध्यम कर लेंगे, तो कलर चेंज नहीं होना चाहिए। आप देख पा रहे हैं मखाने अच्छे भुन गए हैं। इसे लगभग मैंने एक से डेढ़ मिनट तक भुना है। गैस को बंद कर देंगे और मखानों को हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे साइड में रख देंगे और इसी कढ़ाई में दो टेबल स्पून जितना घी ले लेंगे। घी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, आप चाहते तो इसकी जगह पर तेल भी ले सकते हैं। आंच को हम मध्यम कर लेंगे। अभी घी हमारे गर्म हो गया है। घी गर्म होने के बाद में इसमें आधा छोटा चम्मच जितना जीरा डाल देंगे और एक छोटा चम्मच जितना सौंफ डाल देंगे। सौंफ का फ्लेवर इस पर बहुत अच्छा आएगा और इसको अच्छे से पका लेंगे। यदि आप लहसुन नहीं डालते हो तो इस जगह पे आप हींग डाल सकते हैं। अभी सभी मसाले अच्छे से पक गए हैं। अभी जो अदरक लहसुन मिर्ची को मैंने पीस के रखा था ये इसमें डाल देते हैं और इनको अच्छे से पका लेते हैं। इन सब का कच्चापन निकल जाना चाहिए। थोड़ी देर में इसमें से घी छूटने लग जाएगा। जैसे ही मसाला अच्छे से पक जाता है तो इसमें से घी रिलीज हो जाता है। देखिए मसाला भी अच्छे से पक गया है और घी भी इसमें से छूट गया है। अभी इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। इसमें एक छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। और एक छोटा चम्मच जितना ही कश्मीरी लाल मिर्ची डाल देते हैं और आधा छोटा चम्मच जितना हल्दी डाल देते हैं और एक छोटा चम्मच जितना ही धनिया का पाउडर डाल देते हैं। ये सब मसाले जो डाले हैं मैंने एक बेसिक मसाले हैं। अब इस मसालों को पकाने के लिए हम पानी नहीं डालेंगे। यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप जितना दही लिया है, इसको मैंने फेंट लिया है। इस दही को इसमें डाल देंगे। दही को डालते ही हमें जल्दी जल्दी चलाना है। दही के साथ ये सूखे मसाले अच्छे से पक जाएंगे। और इस चीज़ का ध्यान रखें, दही जो भी डालें आप खट्टा नहीं डालें। फ्रेश दही डालेंगे तो उसकी ग्रेवी है एकदम क्रीमी बनेगी। यदि आप टमाटर डाल के बनाते हैं तो दही की जगह पे आप मलाई डाल सकते हैं। मलाई के कारण से भी बहुत ही क्रीमी बन करके तैयार होगी। ग्रेवी क्रीमी होती है तो खाने में अच्छी लगती है। तो आप देख पा रहे हैं ग्रेवी हमारी बहुत ही अच्छे से पक गई है। इसमें से घी भी छूट गया है और मसाला हमारा देख के जालीदार अच्छे से पक के तैयार हुआ है। अभी इसमें डालने के लिए मैंने पानी लिया जो कि दही के कप में ले लिया है। ये लगभग एक कप जितना है। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा बना सकते हैं। अभी ग्रेवी में उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद में इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और पोंछ भी लिया है। ढक्कन गर्म होने के बाद में जो गोल गोल पीस हमने बना के रखे हैं वो इसके ऊपर रख देंगे। एक बार में जितने आते हैं उतने आप इसके ऊपर रख दें। इसके ऊपर पांच आ गए। ध्यान रखें इसको हमें पूरी तरह से नहीं पकाना है। हर एक को आपको लगभग एक एक साइड में तीस तीस सेकंड तक पकाना है। बस इतना ही पकाना है कि ऊपर से थोड़ा सूखे सूखे हो जाए। अभी दूसरी साइड में मैंने तीस सेकंड तक पका लिया है। अभी इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे आप एक के ऊपर एक आराम से रख सकते हैं।
इस तरह से सूखे सूखे हो गए, एक दूसरे चिपकेंगे नहीं है। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दें। यदि आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को follow कर सकते हैं। तो इस समय आपको देख के लग रहा होगा आज आंटी ढक्कन के ऊपर ये पीस क्यों पका रही है, इसका रीजन क्या है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। यदि आपके घर में पार्टी वगैरह हो तो एक दिन पहले यदि आप घर में दाल चावल कुछ भी बना रहे हैं तो उसके ऊपर ये फटाफट बना करके रख सकते हैं। यहाँ एक एक मिनट में ये पाँच पाँच तैयार हो रहे हैं। या नीचे वाली ग्रेवी को, दाल को, चावल को किसे भी आप पका रहे हैं उसे यदि आप सात से आठ मिनट तक भी पकाते हैं तो ये चालीस बन करके तैयार हो जाते हैं। इस तरह से हम सभी पीस को पका लेंगे। अभी इसके नीचे ग्रेवी भी हमारी अच्छे से पक गई है, आप देख पा रहे हैं ये हमारे वेस्ट भी नहीं हुआ और हमारे दो काम हो गए। अभी ग्रेवी में अच्छा उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद में आलू की बॉल्स है वो इसमें डाल देते हैं। यदि आपके घर में गेस्ट आने वाले हो तो पहले दिन आप इस तरह से आलू को फ्राई करके रख सकते हैं। आलू की बॉल पहले दिन फ्राई करके रख देंगे, दूसरे दिन फटाफट आपके बन जाएंगे। इसी के साथ जो मखाने मैंने सेक के रखे थे वो भी इसमें डाल देंगे। इस तरह से बहुत ही स्वादिष्ट आलू और मखाने की सब्जी बन करके तैयार हो जाती है। अभी इसे हम दो से तीन मिनट तक ढक्कन लगा करके और रख देंगे। यदि आपके पीसेस कोई बच गए हो तो इस समय भी आप सेक सकते हैं। अभी तीन से चार मिनट तक मैंने इसे और पका लिया है। देख पा रहे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। मखाने भी इसमें जाकर के थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं, जो खाने में अच्छे लगते हैं। आलू की बॉल भी इतनी सॉफ्ट हो जाती है कि कोफ्ते की सब्जी की तरह लगती है। अभी थोड़ा सा मैंने कसूरी मेथी लिया है, लगभग एक टेबल स्पून जितना है। इस तरह से मसल के इसमें डाल देंगे, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और थोड़ा सा इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे और एक छोटा चम्मच जितना गर्म मसाला डाल देंगे। इस समय सब्जी की खुशबू बहुत ही अच्छी आने लग गई है। ये सब्जी इतनी स्पेशल बनके तैयार हुई है, आप किसी को भी सर्व करेंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगी। अभी हम गैस बंद करके इसे साइड में रख देंगे। अभी जो पूड़ी हमने सेक करके रखी है, इसको रखने के लिए आप एक तरह का बटर पेपर ले सकते हैं। यदि आपके घर में गेस्ट आने वाले हो तो एक दिन पहले आप ये सभी पूड़ियाँ बना करके रख दें और एक के ऊपर इस तरह से रख दें, ये चिपकेंगे नहीं। मैंने तो आपको यहाँ पर दस से बारह बनाना बताई है, पर मेरे घर में जब कभी गेस्ट आते हैं तो मैं एक ही दिन पहले चालीस पचास बना करके रख देती हूँ। और इस तरह से पैक करके आप इसे फ्रीजर में स्टोर करें और जब आपको फ्राई करना हो उससे आधे घंटे पहले निकाल करके रख दें, जिससे ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी। ऐसे बनाकर यदि आप चार से पाँच दिन पहले भी रख देंगे तो खराब नहीं होती है और ऐसी बनी हुई पूड़ी ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होती है। साइड में मैंने तेल लिया है जिसको मैंने गर्म रख दिया है और यहाँ पर पूड़ी को मैंने चौबीस घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो देखिए चौबीस घंटे में पूड़ी का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तेल अच्छा गर्म हो जाता है, उसके बाद में पूड़ी को इसमें डाल दें और इसे मीडियम से हाई फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। मेरे एक्सपीरियंस से इस तरह से हल्की सी सुखाई हुई पूड़ियाँ ज़्यादा फूली फूली और क्रिस्पी बनके तैयार होती है और ज़्यादा समय तक क्रिस्पी रहती है। तो आपके घर में कभी किटी पार्टी हो या कोई फंक्शन हो तो उससे एक दिन पहले ही आप ढेर सारी पूड़ियों को हल्का सा सेक करके जिप लॉक पैक के अंदर डाल करके फ्रीजर में रख दें या कोई भी प्लास्टिक की थैली में डाल करके फ्रीजर में रख सकते हैं, जिससे आपका काम बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो हम जाते हैं इन गर्मा गर्म पूड़ियों को सब्जी के साथ में सर्व करने के लिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।